जय श्री राम। कैसे हैं आप? ईश्वर से यही कामना है आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आइए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज की जो वीडियो है हमारे चक्रास के ऊपर है। हमारे कौन से ऐसे चक्रास हैं जो money magnet यानी आपको money magnet बना सकते हैं। ऐसी कौन सी फिंगर हैं जिनको टच करने से हम money magnet बन जाते हैं। मगर पूरी श्रद्धा के साथ में, पूरे विश्वास के साथ में करना है। मगर एक चीज़ का और ध्यान रखना है, कर्म भी करना है। अब ये थोड़ी ना है कि आपने आटा ले आए हैं तो पहले मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, रोटी बनानी पड़ेगी, सब्जी बनानी पड़ेगी, तभी तो हम उसको खा पाएंगे। उसी तरीके से आपने कर्म भी करना है। ये जो मुद्राएं हैं ये बहुत पावरफुल मुद्राएं होती हैं और जब इन मुद्राओं को सही तरीके से किया जाता है तो हमारे जीवन के अंदर बहुत बदलाव आता है और हमारे जीवन के अंदर बहुत सारी चीज़ें, चमत्कार होने शुरू हो जाते हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें जो है ना घटित होनी शुरू हो जाती हैं। हमारे पूरे चक्रास के अंदर एक चक्रा ऐसा है जो money magnet है, जो मनी का पॉइंट है, वो है हमारा नेवल यानी नाभि। जब वो जागृत हो जाती है तो कहीं ना कहीं से हमारे द्वार खुलने शुरू हो जाते हैं जहाँ पे स्टकनेस होती है। लाइफ के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो जहाँ पर हमारे को लगता है कि यहाँ से पैसा आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा, यहाँ से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, लेकिन कई बार हम गलत डायरेक्शन ले लेते हैं और गलत ही रिजल्ट मिलता है। तो हमें करना क्या है, ये सिर्फ थोड़ी सी देर का ही काम होता है। आपने इसको 27 बार करना है। जी हाँ, 27 बार करना है। सुबह करना है और जिस समय आप योगा करते हैं या जिस समय आप ध्यान करते हैं उस समय आपने करना है। और रात को अगर आप कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर सकते हैं तो आप देख लीजिए। वैसे अगर सुबह और रात का करते हैं तो बहुत अच्छा है, मतलब सोने जाने से पहले आपने करना है ये। अब करना क्या है आपने, आपने ये हमारा हाथ है, ये अग्नि है, ये वायु, ये आकाश, जल और पृथ्वी, ठीक है। ये हमारा मेन पॉइंट है और हमारा शरीर जो है पांच तत्वों से बना हुआ है। किस तरीके से उंगलियां मोड़ने से हम हम money magnet बन जाते हैं, हम हम धन को आकर्षित कर पाते हैं। तो अब आपने क्या करना है, ये जो हमारी अग्नि है, अग्नि वायु और आकाश। अग्नि कैसे बढ़ती है? जब वायु चलती है और अग्नि हमेशा उप जाती है, अप की तरफ जाती है, स्काई की तरफ जाती है, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, ये पॉइंट को आपने इस तरीके से, इस तरीके से प्रेस करना है। और जो आपका जल और पृथ्वी है, ठीक है, हमारे को एक फायर चाहिए तो हमारे को जल नहीं चाहिए ना, तो इन दोनों फिंगर्स को आपने नीचे की तरफ रखना है, इन दोनों फिंगर को नीचे की तरफ रखना है, इस तरीके से आपने बनाना है, ठीक है। अब इसको आपने ये वाला जो पोर्शन है इसको ऊपर की तरफ रखना है, आकाश की तरफ रखना है, इस पॉइंट को इस तरीके से आपने रखना है। और रखने के बाद में आपने अपने ये दोनों हाथों को नेवल के पास में रखना है। नेवल के पास में रखने के बाद में आपने कम से कम 27 टाइम्स आपने डीप ब्रीथ करना है। और जब ब्रीथ कर रहे हैं, जब आप इनहेल कर रहे हैं तो आपका पेट जो है ना आगे की तरफ आना चाहिए, और जब आप एग्जिट कर रहे हैं तो वो पीछे की तरफ जाना चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है, जो हमारा मनी पॉइंट है, जो हमारी नाभि वाला जो मनी पॉइंट है ना, वो एक्टिवेट होना शुरू हो जाता है। और आपने यहाँ पर एक फायर को करना शुरू कर दिया, ये पॉइंट्स को दबाना शुरू कर दिया। जब आपने कोई भी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, ओम का उच्चारण कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं, किसी भी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। और अगर आप मंत्र का भी नहीं जाप कर रहे हैं तो कोई भी एक म्यूज़िक लगा लीजिएगा, एक मेडिटेशन म्यूज़िक लगा लीजिएगा। और आपने नेवल के पास में, जी हाँ, नेवल के पास में आपने इस तरीके से रखना है, दोनों हाथों को साइड में रख करके आपने आपने डीप ब्रीथ 27 टाइम, 27, 27 हमारे नक्षत्र हैं, ठीक है, और 9 नंबर बहुत शुभ होता है और 9 ही हमारे ग्रह हैं। तो आपने इस तरीके से आपने आपने सारी चीज़ों को जागृत करना है। आपने मन ही मन में जैसे 27 बार इनहेल और एग्जिट, इनहेल और एग्जिट, उसके बाद में आपने शांत हो जाना है। फील द वाइब्रेशन, यहाँ पर आपको वाइब्रेशन होनी शुरू हो जाएगी, यहाँ पर होगी और साथ में आपकी नेवल के आसपास वाइब्रेशन शुरू हो जाएगी। ये इंडिकेट करेगा कि आपका मनी पॉइंट जो है एक्टिवेट होना शुरू हो गया है। आप इसको रोज़ाना, और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, इसमें पाँच मिनट भी बड़ी मुश्किल से लगेंगे आपने, और बड़ा मज़ा आएगा आपको इसको करने के अंदर। और आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें जो छुपी हुई थी वो निकलनी शुरू हो जाएंगी। आपके जो आप लेना चाहते थे, किसी चीज़ के ऊपर डिसीज़न लेना चाहते थे, धन संबंधित कोई डिसीज़न लेना चाहते थे, वो डिसीज़न मिलना शुरू हो जाएगा। आप ये करके देखिएगा और आप देखेंगे कि उंगलियों को मोड़ते ही क्या चमत्कार होता है आपकी लाइफ के अंदर। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए, बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे और समाज के लिए ज़रूर अच्छा काम करिए। एक अच्छा काम हमारी ज़िंदगी को बदल देता है। जय श्री राम।